हेलो गाइज, मेरा नाम है Bipin और आप लोग देख रहे हैं गाइज Tech Ments. तो गाइज इस video me मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे आप लोग signal App को यूज कर सकते हैं। तो गाइज जब से आप लोगों ने व्हाट्सएप की कुछ न्यू प्राइवेसी पॉलिसी देखी होगी, उसके बाद कुछ में चेंजेस भी आए हैं, तो लोग अलग-अलग ऐपों में शिफ्ट होने लगे। तो गाइज इसमें जो नेम आया वो है signal का, टेलीग्राम। तो गाइज आपने भी कहीं ना कहीं ट्रेंड में signal App का नाम ज़रूर सुना होगा। तो गाइज आज मैं आप लोगों को सारी डिटेल्स, सारे फीचर और किस टाइप से चलाते हैं, किस टाइप से वो वर्क करता है, सारी प्रोसेस बताऊंगा इस video पे। तो गाइज़ अगर आप लोग भी signal App चलाने में इंटरेस्ट रखते हैं तो गाइज़ यार प्लीज़ पूरी video को वॉच कीजिए। तो गाइज़ signal App को कैसे चलाना है, तो चलिए चलते हैं मोबाइल के मेन स्क्रीन पे और आपको वहां से बताते हैं कि कैसे आप लोग signal App का इस्तेमाल कर सकते हैं, वो भी बहुत ही सिंपल तरीके से, और व्हाट्सएप से किस टाइप से वो एडवांस है। तो चलिए चलते हैं मोबाइल के मेन स्क्रीन पे।
तो गाइज़ मैं आज हूँ अपने मोबाइल के मेन स्क्रीन पे। अब मैं आप लोगों को बताऊंगा कि signal App को कैसे यूज करना है, क्या उसके हिडन फीचर हैं, किस टाइप से आपको आपको उस ऐप को यूज करना है। तो गाइज़ सबसे पहले मैं जाता हूँ signal App पे। तो गाइज़ उसके बाद आप लोगों के कुछ इस टाइप का ऑप्शन आएगा, आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे, आपको कुछ ये परमिशन मांगेगा तो आपको कंटिन्यू कर देना है। उसके बाद आप लोगों को ये अलाउ और डिनाई का ऑप्शन आता है, तो आपको अलाउ कर देना है अपनी, क्या आप उसको परमिशन देना चाहते हो। उसके बाद आपको अपनी कंट्री सेलेक्ट करने के बाद आपको एक नंबर से यहाँ पे लॉगिन कर लेना है। तो गाइज एक नंबर से मैं यहाँ पे लॉगिन कर लेता हूँ। उसके बाद आपको नेक्स्ट करना है, फिर उसमें एक ओटीपी आएगा, उससे आपका एक यहाँ पे व्हाट्सएप की तरह एक अकाउंट बनेगा। तो गाइज देखिए जिस टाइप से ये इसमें एक ओटीपी आ गया और ये एक आपका अकाउंट टाइप का क्रिएट हो रहा है, ठीक है। तो गाइज़ ये हमारा अकाउंट क्रिएट हो गया है। उसके बाद आपको इसके क्या नेम लिखना है वो आप लोगों को इसमें लिख देना है, ठीक है। तो आप उसमें कुछ भी आप अपना नेम लिख सकते हैं। फिर उसके बाद आपको एक फ़ोटो लेनी है जो आप अपनी डीपी लगाना चाहते हैं। तो गाइज़ आपको इसमें से जो भी एक डीपी पसंद आए तो आप लोग इसमें एक डीपी लगा सकते हैं। तो गाइज़ कुछ इस टाइप से आपको क्रॉप करना है तो वो ऊपर से कर सकते हैं। फिर आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। आपको एक यहाँ पे पिन बनाना है क्योंकि ये प्राइवेसी बेस में बहुत ही सेफ़ है, तो ये आपका एक पिन ज़रूरी क्रिएट करना होगा। उसके बाद आपकी जब ये पिन क्रिएट हो जाएगी तो उसके बाद ये ऑपरेट कर रहा है और नेक्स्ट फीचर की ओर ये आप लोगों को ले जाएगा। जैसे ही आपका ये पिन कंफर्म हो गया तो आपको रेट के लिए कहेगा, तो आप लोग रेट दे भी सकते हैं, नहीं तो नो thanks कर सकते हैं। उसके बाद गाइज़ ये आपका एक अकाउंट टाइप का बन चुका है, ठीक है। तो गाइज़ देखिए S M S and M M S notification और प्राइवेसी में आप लोग क्या क्या कर सकते हैं, स्क्रीन लॉक लगा सकते हैं, सिक्योर स्क्रीन स्क्रीन की सिक्योरिटी कर सकते हैं और इसमें इनग्निटो कीबोर्ड का भी ऑप्शन है, ठीक है। ऑलवेज रिले कॉल्स का भी इसमें ऑप्शन है और इसमें बहुत सारे ऑप्शन हैं जो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। डिस्प्ले का जो इंडिकेटर्स हैं वो वाले ऑप्शन भी इसमें हैं।
जो ये इसकी प्राइवेसी पॉलिसी है, जिसके कारण कि ये बहुत ही ट्रेंड में आया बीच में और इन दिनों भी ये बहुत ही ट्रेंड में है। तो गाइज उसके बाद आप लोग थीम, सिस्टम डिफ़ॉल्ट, लैंग्वेज यहाँ से एप्रीहेंशंस कर सकते हैं। चैट एंड मीडिया का ऑप्शन है, आपने जो चैट्स इसमें किए हैं। उसके बाद आप लोग लिंक्ड डिवाइस, आप लोग इसको डिवाइस से लिंक कर सकते हैं, ठीक है। प्लस के आइकन पे क्लिक करके आप लोगों को यहाँ पे अलाउ करना है और आप लोग अपने यहाँ से डिवाइस पे क्यूआर कोड के थ्रू या किसी भी एक मोबाइल के थ्रू आप लोग यहाँ लिंक कर सकते हैं। और भी एडवांस सेटिंग जानना है तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। इस टाइप से आप लोगों को कुछ करना होगा। और डोनेट टू signal, वो आप जानते हैं, आप signal को <laughs> क्या देना चाहते हैं वो आपकी मर्ज़ी। उसके बाद आप लोगों को चैट का ऑप्शन कैसे करना है, तो गाइस जैसे आप लोग यहाँ से फ़ोटो पे क्लिक करेंगे तो जैसे मैं एक फ़ोटो एक बार क्लिक कर लेता हूँ, तो गाइस जैसे मैंने एक फ़ोटो क्लिक की और ये मैं सेंड कर दिया, ठीक है। तो गाइस ये आपका क्या लग जाएगा, एक स्टेटस की तरीके से, या किसी को आपको ये सेंड करना है तो ये इस टाइप से लग जाएगा, ठीक है। तो गाइस देखिए जैसे मैंने अपने टीम के मेंबर को ये एक फ़ोटो सेंड की तो ये उस मेंबर को चले जाएगी। और आप लोगों को किसी को चैट करना है तो आपको ये पेंसिल वाले आइकन पे क्लिक करना है और आपको यहाँ से देखना है, किसी को भी चैट करना है तो आपको उससे चैट कर सकते हैं। और भी इसमें आपको वीडियो कॉल का ऑप्शन है, ऑडियो कॉल का ऑप्शन है, और भी थ्री डॉट में जाके ये बहुत सारे ऑप्शन हैं जो व्हाट्सएप में भी हैं और व्हाट्सएप से भी एडवांस है इसमें और, और ऑप्शन है, ठीक है। तो उसके बाद गाइस जैसे आपने किसी को भी व्हाट्सएप में मैसेज कर दिया तो आप इसमें यहाँ से और ऑप्शन है अनसेंड करने का, वो भी आप यहाँ से कर सकते हैं। तो गाइस जैसे आप लोग यहाँ से उसको वॉइस कॉल भी कर सकते हैं, उसमें आपको परमिशन देनी होगी, ठीक है। फर्स्ट टाइम यूज़ कर रहे हैं तो आपको ये कॉल के थ्रू आपकी व्हाट्सएप कॉल लग जाएगी। फिर उसके बाद गाइस आप लोगों को इसमें जो और फीचर हैं, जैसे आप लोगों को न्यू ग्रुप क्रिएट करना है तो आप न्यू ग्रुप में आपको किस किस को ऐड करना है उसके हिसाब से आप लोग यहाँ ग्रुप बना सकते हैं, ठीक है। उसके बाद इनवाइट ग्रुप का भी ऑप्शन है, आप लोगों को सर्च करना है कि आपको अगर कुछ भी सर्च करना है कि आपके कौन-कौन से मेंबर इसमें हैं तो ये इसमें आ जाएंगे, ठीक है। तो गाइज कुछ इस टाइप से ये इस टाइप से आपको मिल जाएगा कि आपको किसी को इनवाइट भी करना है तो वो भी इस ऐप को यूज कर।
तो गाइज़ कुछ इस टाइप से आप लोग signal App को यूज कर सकते हैं और भी इसमें बहुत सारे फीचर हैं जो आप लोग इसमें देख सकते हैं।